हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। सबसे बड़ा iOS 18 का जो अपडेट है वो आ चुका है। ये है iOS 18.1 Beta 1। क्यों है सबसे बड़ा? क्योंकि इसमें Apple Intelligence आ चुका है, इसमें कॉल रिकॉर्डिंग आ चुकी है और इसमें Apple Intelligence के काफी सारे फीचर्स आ गए। सारे तो नहीं आए लेकिन काफी सारे आ गए हैं। तो आइए इसको चेकआउट करते एक एक करके। सबसे पहली बात, ये जो 18.1 Beta 1 अपडेट है ये किन iPhone मॉडल्स के लिए आया है वो समझ लीजिए। ये आया है सिर्फ और सिर्फ 15 प्रो और 15 प्रो मैक्स के लिए। इसके अलावा कोई भी iPhone आपके पास है तो iOS 18 का जो बेटा 4 चल रहा है, 18.0 का बेटा 4, उस पे ही रहेंगे आप या पब्लिक बेटा 2 पे रहेंगे। उसके बाद पब्लिक बेटा 3 और iOS 18 का बेटा 5 आपको मे भी मिल सकता है। लेकिन 18.1 फिलहाल जो है सिर्फ और सिर्फ iPhone 15 प्रो और प्रो मैक्स मॉडल पे ही आपको देखने मिलने वाला है। तो इस बात का आप ध्यान रख लेना। इसके अलावा आपको फिलहाल ये कोई और फोन पे देखने नहीं मिलेगा। लेकिन मैं फिलहाल यहाँ पे इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आगे जाके Apple Intelligence के कौन से फीचर्स आते हैं किसी और मॉडल पे या नहीं आते, बिल्कुल ये सब आगे जाके हमको पता चलेगा। अभी फिलहाल सिर्फ दो मॉडल iPhone 15 प्रो और 15 प्रो मैक्स। iOS 18 Beta 1 के अंदर जो update size वगैरह है पहले वो डिस्कस करते हैं। उसके बाद Apple Intelligence को आप ऑन कैसे कर सकते हो भी आपको बताऊंगा, क्योंकि इंडिया के लिए यहाँ पे ये अभी फिलहाल अवेलेबल नहीं है, लेकिन आप अवेलेबल करवा सकते हैं इसको, क्योंकि एप्पल ने इसका मेथड बताया है। सबसे पहली चीज यहाँ पे जो अपडेट है, जब आप अपडेट करने जाएंगे सॉफ्टवेयर अपडेट में 15 प्रो प्रो मैक्स पे, तो आपको यहाँ पे ऑल्सो अवेलेबल दिखाएगा, यानी कि आप चाहे तो इस पे रह सकते हैं 18 के बेटा 4 पे, या फिर आप अपडेट कर सकते हैं 18.1 Beta 1 पे। फिर यहाँ पे टैप करके आपको ये वाला पेज मिलेगा जहाँ पे आप अपडेट नाउ करके इसको अपडेट कर लेंगे। iOS 18 Beta 1 का जो अपडेट का साइज है वो बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, सरप्राइजिंगली 762.4 MB का आया है मेरे 15 प्रो मैक्स पे। अपडेट से पहले iOS 18.0 beta 4 था मेरे इस वाले फोन पे, triple five point five eight G B available free space था और ये बिल्ड नंबर था अपडेट करने से पहले। अपडेट करने के पहले का जो modem फर्मवेयर था वो था 2.15.01। अपडेट करने के बाद यहाँ पे 18.1 आ चुका है, ये बेटा 1 है। यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस बहुत अच्छी बात है कि तीन जीबी से बढ़ गई, ये जो है मुझे बहुत अच्छा लगा, ये घटी नहीं है। चलो Apple Intelligence आ गया तो अवेलेबल फ्री स्पेस घट रही है, एक बार को मैं उसको अंडरस्टैंड भी करता, लेकिन यहाँ पे नहीं घटा है, तो ये अच्छी बात है। iOS version के अंदर अगर आप जाएंगे तो बिल्ड नंबर आपको यहाँ पे नया देखने मिलेगा और ये नई सीरीज है, इसलिए यहाँ पे एंड में पी हो या कुछ भी हो वो मायने नहीं रखता, मतलब 18.0 से हम कंपेयर नहीं कर सकते उसको। 18.1 की सीरीज का जो है फर्स्ट बेटा है, तो यहाँ पे बिल्ड नंबर के एंड में आपको पी देखने मिल रहा है। लेकिन modem फर्मवेयर के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे कोई चेंज नहीं है। तो चेंज कहाँ पे आया है? पूरे फीचर्स के अंदर आया है। अब इस वाले अपडेट में क्या कुछ नया है वो चेकआउट करते हैं और इस अपडेट में बहुत कुछ नया है। सबसे पहली चीज और सबसे बड़ी चीज जो यहाँ पे आई है वो है Apple Intelligence. Apple Intelligence जब यहाँ पे आप जाएंगे आपके iPhone की सेटिंग्स के अंदर तो Apple Intelligence का आपको यहाँ पे एक अलग से टैब देखने मिलेगा। अब इंडिया में आप जब हो तो आपको यहाँ पे क्या दिखाएगा, Apple Intelligence is not currently available in your country और रीजन। लेकिन यहाँ पे जो हमने अपडेट किया था उसमें एप्पल क्या बोल रहा है वो देख लीजिए। यहाँ पे Apple Intelligence जो है वो यूरोपियन यूनियन और चाइना के लिए अवेलेबल नहीं है, इंडिया के लिए अवेलेबल नहीं है, ऐसा नहीं लिखा है। लेकिन आपको क्या चीज करनी पड़ेगी, आपको इसकी वेट लिस्ट ज्वाइन करनी पड़ेगी। पहली चीज मैंने भी किया था, बताऊंगा कैसे करना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे मेक श्योर करना है कि आपकी जो डिवाइस लैंग्वेज है, सीरी लैंग्वेज है, वो यूएस इंग्लिश पे सेट है। इंग्लिश इंडिया नहीं चाहिए, इंग्लिश यूके नहीं चाहिए, यूएस इंग्लिश चाहिए और डिवाइस रीजन भी आपका जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स होना चाहिए। तो सेटिंग्स में आप इजीली कर सकते हैं ये चीज। और आपको नहीं समझ में आ रहा कैसे करना है तो यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर लैंग्वेज एंड रीजन सर्च कर लीजिए, वहां से चेंज कर लीजिए बस। ये करने के बाद जब आप Apple Intelligence वाले टैब पे आएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाएगा join the Apple Intelligence wait list. तो इस पे क्लिक करके आप यहाँ पे वेट लिस्ट ज्वाइन कर सकते हैं Apple Intelligence की। इसके बाद आपको ये स्प्लैश स्क्रीन देखने मिलेगा जहां पे लिखा है कि न्यू टूल है, यहाँ पे आपने आपको जिससे एक्सप्रेस कर सकते हो, पर्सनलाइज इमेजेस वगैरह बना के। सीरी का एक न्यू एरा आपको देखने मिलने वाला है, सीरी कंप्लीटली यहाँ पे चेंज हो रहा है और प्राइवेसी भी ग्राउंड ब्रेकिंग है इसके अंदर। फिर ज्वाइन वेट लिस्ट पे क्लिक कीजिए और आप वेट लिस्ट में आ जाएंगे। वेट लिस्ट में आने के बाद आपको मे बी 10-15 मिनट में ही ये Apple Intelligence देखने मिल जाएगा और उसके बाद आप कंटिन्यू कीजिए। फिर यहाँ पे सीरी के बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन ये देगा, उस पर कंटिन्यू पे टैप कर लीजिए। उसके बाद स्पीक टू सीरी करके आया है, तो आप सीरी से बात कर सकते हैं यहाँ पे टैप करके। और नया सीरी का लुक है वो भी बताऊंगा कैसे। देखिए यहाँ पे दिखा रहा है ना एक ग्रेडियंट जैसा, वो भी दिखा रहा है। और टाइप टू सीरी भी आ चुका है जहाँ पे आप इस पे डबल टैप करके टाइप टू सीरी कर सकते हैं। लेकिन ऐसे काम नहीं करेगा, कैसे काम करवाना है वो भी बताता हूँ मैं आपको। चलिए Apple Intelligence में क्या कुछ नया है, उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो iPhone यूजर्स खास करके इंडिया में जो इस्तेमाल करने के लिए मरे जा रहे थे वो मैं आपको बता देता हूं, वो है कॉल रिकॉर्डिंग। कॉल रिकॉर्डिंग कैसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे कोई सेटिंग वगैरह आपको कॉल रिकॉर्डिंग की देखने नहीं मिलेगी, तो कंफ्यूज मत होना। एक नंबर डायल करते हैं ऐसी रैंडम, और ये एयरटेल का कस्टमर केयर नंबर है।
स्वागत है। एयरटेल 5G प्लस अब
अब यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं इस कॉर्नर में आपको यहाँ पे वॉइस नोट जैसा कुछ आइकन देखने मिल रहा है। इस पे आप टैप करेंगे तो यहाँ पे आपकी कॉल रिकॉर्डिंग जो है शुरू हो जाएगी
संबंधित जानकारी के लिए
और विद इन थ्री सेकंड वहां पे एक साउंड भी जाएगा कि आप जो है ये कॉल को रिकॉर्ड करें, this call is being recorded, उसको आप बंद नहीं कर सकते। यहाँ पे टेक नोट्स का भी ऑप्शन है, इस कॉल में आप नोट्स ले सकते हैं और ये कॉल रिकॉर्डिंग भी नोट्स में ही सेव होती है। थोड़ा सा वियर्ड है लेकिन ऐसा ही है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो चल रहा है यहाँ पे मेरी और सामने वाले की बात हो रही है, ये पूरी कॉल रिकॉर्ड यहाँ पे हो रही है। आप चाहे तो इसको यहाँ से स्टॉप कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं और फिर से आपको यहाँ पे करना है इसको ओपन, तो ओपन करके फिर से कॉल रिकॉर्डिंग शुरू कर सकते हैं। अभी कॉल को मैं एंड करता हूँ और कॉल रिकॉर्डिंग गई कहाँ पे हमारी वो बताता हूँ। तो नोट्स के अंदर आप देखेंगे यहाँ पे आपकी कॉल रिकॉर्डिंग आपको नजर आ जाएगी। कॉल विथ माई एयरटेल करके लिखा है, आपका नाम भी हो सकता है, आपका नाम रोशन है, कॉल विथ रोशन करके लिखा आएगा। मेरे फ्रेंड का नाम भी हो सकता है, समझो मेरे फ्रेंड का नाम रोशन है तो कॉल विथ रोशन लिखा आएगा। इस तरीके से जो भी कॉन्टैक्ट रहेगा उसका नाम यहाँ पे आ जाएगा ऊपर और यहाँ पे आप जो है ये कॉल रिकॉर्डिंग सुन सकते हैं यहाँ से प्ले करके। तो मैं आपको सुनाता हूँ।
लिए तीन दबाएं।
और विद इन थ्री सेकेंड वहां पे एक पॉपअप भी जाएगा और विद इन थ्री सेकेंड वहां पे एक साउंड भी जाएगा कि आप जो है ये कॉल को रिकॉर्ड करें, this call is being recorded, उसको आप बंद नहीं कर सकते।
एयरटेल डिजिटल टीवी सेवाओं के लिए चार दबाएं।
तो जैसे आपने यहाँ पे सुना एकदम क्रिस्टल क्लियर कॉल रिकॉर्डिंग जैसे सैमसंग के फोन्स में होती है वैसे ही यहाँ पे भी होने लग गई है। और इसी के साथ इसके अंदर आपको ट्रांसक्रिप्ट भी देखने मिलेगा। यहाँ पे आप जो बात कर रहे हो दोनों सामने वाले से आप इंग्लिश लैंग्वेज में, अभी फिलहाल इंग्लिश ही सपोर्टेड है, तो ये ट्रांसक्रिप्ट भी आपको बताएगा वो क्या बोल रहा है, आप क्या बोल रहे हो, इस तरीके से दोनों का कॉन्वर्जेशन को आप ट्रांसक्राइब भी कर सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे इसको जो है प्रॉपरली सुन सकते हैं आप, इसमें फॉरवर्ड बैकवर्ड कर सकते हैं एंड डन पे टैप कर सकते हैं। यहाँ से आप चाहे तो इसको शेयर भी कर सकते हैं। और यहाँ पे एक और चीज है, वो है समरी का ऑप्शन। समरी का ऑप्शन फिलहाल क्योंकि इंग्लिश में नहीं था कॉल, तो यहाँ पे काम नहीं कर रहा है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं आपके एयरटेल क्या ऑफर कर रहा है, recording feature for note taking, लेकिन ये गलत है क्योंकि थोड़ा कंफ्यूज हो गया, मैं बोल रहा था एयरटेल वाला बोल रहा था पीछे। अदरवाइज यहाँ पे आपको एक प्रॉपर समरी भी देखने मिली और ये इंप्रूव होते चला जाएगा। अभी फिलहाल ये इसकी शुरुआत है। तो हो गए ना दोस्तों खुश आप, आ गई कॉल रिकॉर्डिंग आपके आईफोन्स के लिए फाइनली इंडिया में भी और पूरी दुनिया में भी। चलो अब सीरी के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे सीरी के लिए जो है आपको नया एनिमेशन देखने मिल रहा है, तो आप सीरी को आवाज देके भी बोल सकते हो और यहाँ पे प्रेस करके भी सीरी का नया एनिमेशन जो है आप ऑन कर सकते हो। और यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके का नया एनिमेशन तो आपको आएगा ही, साथ ही एक सीरी का साउंड भी आता है, लेकिन अभी वो यहाँ पे वीडियो में आपको सुनाना जो है मुश्किल है क्योंकि बहुत ही लो वॉल्यूम वाला साउंड है, तो यहाँ पे मैं वो आपको सुना नहीं पाऊंगा, लेकिन नया एक साउंड भी आया है जो कि अच्छा लगता है, थोड़ा सा प्लीजिंग है कानों के लिए। सीरी की जो सेटिंग्स है वो Apple Intelligence की सेटिंग्स के अंदर ही आपको देखने मिलेगी। Apple Intelligence एंड सीरी करके यहाँ पे लिखा है। इसके अंदर आप देख सकते हैं Apple Intelligence आप चाहे तो ऑफ कर सकते हैं, लैंग्वेज यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, सीरी आपको क्या चाहिए, हे सीरी चाहिए, सीरी चाहिए, वो आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। टॉक टू सीरी फिलहाल यहाँ पे ऑन है, टाइप टू सीरी भी मैं आपको बताऊंगा, अलाउ सीरी when locked, और ये सारे ऑप्शन जो आपको सीरी में देखने मिलते थे वो सारे यहाँ पे भी देखने मिल रहे हैं, बट अब ये Apple Intelligence में आ गया है। अब टॉक टू सीरी कैसे किया जाए, तो यहाँ पे आप डबल टैप करके टॉक टू सीरी कर सकते हैं, लेकिन अभी ये डायरेक्टली आपका काम नहीं करेगा, फिलहाल ये बेटा वर्जन में है। तो काम करवाने का तरीका ये है कि सेटिंग्स में जाइए, एक्सेसिबिलिटी में जाइए और उसके बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है, फिर आपको जाना है सीरी में, जहां पे पुराना सीरी का आइकन आपको देखने मिलेगा और यहाँ पे आपको देखने मिलेगा type to Siri. Type to Siri करना है तो यहाँ पे देखिए इसको मैं प्रेस करके रखता हूँ और यहाँ पे हम सीरी को जो भी रिक्वेस्ट है हमारी वो यहाँ पे लिखकर कुछ भी पूछ सकते हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ व्हाट टाइम इज इट और यहाँ पे इसको रिक्वेस्ट सेंड करते हैं तो देखिए ये बता रहा है कि करंट टाइम क्या है। तो एक नॉर्मल सा मैंने क्वेश्चन पूछा, लेकिन आपको अगर आवाज देकर या अपनी वॉइस इस्तेमाल करके नहीं पूछना है तो इस तरीके से आप पूछ सकते हैं, बट जब आप ये करते हो तो उस टाइम पे आपका जो टॉक टू सीरी है वो बंद हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए अब टॉक टू सीरी नहीं, सिर्फ टाइप टू सीरी चलेगा। तो फिलहाल मैं इसको यहाँ पे सीरी की सेटिंग्स में जाके एक्सेसिबिलिटी के अंदर ऑफ कर देता हूँ, क्योंकि वॉइस से बात करना सीरी से वो बेटर होता है। Apple Intelligence में और भी बहुत सारे फीचर्स आए हैं, जैसे मैसेजिंग में स्मार्ट रिप्लाई। अब यहाँ पे मेरे लिए वो काम नहीं कर रहा है, यहाँ पे जैसे एक ने मैसेज मुझे मैसेज किया है यहाँ पे, तो मुझे ऑटोमेटिकली यहाँ पे कुछ रिप्लाईज के ऑप्शन देखने मिलने चाहिए थे, बट कभी कर नहीं रहा है फिलहाल। इंग्लिश यूएस कीबोर्ड ही मैंने सिलेक्ट करके रखा है, बाकी कीबोर्ड मैंने डिसेबल कर दिया ताकि प्रॉपरली ये काम करे, क्योंकि अभी फिलहाल उसी कीबोर्ड के लिए अवेलेबल है। एनीवेज यहाँ पे बहुत सारी चीजें और है जो काम कर रही है, जैसे यहाँ पे राइटिंग टूल्स है, तो राइटिंग टूल्स में क्या है, प्रूफ रीड है, री राइट है और यहाँ पे Apple Intelligence का ऑप्शन है। प्रूफ रीड पे जाते हैं तो यहाँ पे देखिए ये जो है इसको प्रूफ रीड कर रहा है और यहाँ पे बता रहा है कि हे ब्रो के बाद यहाँ पे एक कॉमा आना चाहिए था, लेकिन मैंने वो डाला नहीं था। तो यहाँ पे अगर आपका कुछ पंक्चुएशन मिस्टेक वगैरह है तो आप यहाँ से उसको इस तरीके से प्रूफ रीड करवा सकते हैं। मैं ओरिजिनल दिखा देता हूँ, ये ओरिजिनल है और यहाँ पे ये प्रूफ रीडिंग करके बता रहा है। नेक्स्ट करके यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे कुछ और नहीं है तो मैं चाहूँ तो इसको यूज ओरिजिनल कर सकता हूँ या फिर डन कर सकता हूँ। तो यहाँ पे ये करेक्ट हो गया। अब यहाँ पे मैं और भी चीजें बताता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे थोड़ा सा रूड रिप्लाई दिया है सामने वाले को, तो मुझे बोल रहा है कि कब आ रहे हो, सिटी सेंटर कब आ रहे हो। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि भाई मुझे तुमसे बात नहीं करनी, माइंड योर ओन बिजनेस। यहाँ पे री राइट पे मैं टैप कर सकता हूँ। अब ये री राइट करेगा, देखिए hey man listen, I am not interested in talking to you anymore, please कीप टू योरसेल्फ, मतलब थोड़ा सा इसने उसको ठीक ठाक बना दिया, उसकी थोड़ी लैंग्वेज जो है सुधारी। अब मुझे पसंद नहीं तो मैं फिर रीराइट करता हूँ। तो यहाँ पे लिखे hey man listen, I am done talking to you, please keep to yourself. तो यहाँ पे ये चीज है। और अगर मुझे रिवर्ट करना है तो रिवर्ट कर दूंगा तो ओरिजिनल जो मैसेज था वो आ गया। तो थोड़ा सा अलग आप यहाँ पे टोन जो है चेंज वगैरह कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये इंटेलिजेंस के ऑप्शन पे टैप करते हैं तो यहाँ पे देखिए मल्टीपल ऑप्शन है। अब इसमें आप बहुत कुछ कर सकते हो। तो मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि मैसेजेस में आप ऐसे कर सकते हो, नोट्स में कर सकते हो, ईमेल में कर सकते हो, कहीं भी कर सकते हो, सिस्टम वाइड रहेगा ये। अब यहाँ पे देखिए प्रूफ रीड है, रीराइट है, फ्रेंडली, प्रोफेशनल, कंसाइज, इसमें से कोई भी एक चूज करते हैं। अभी यहाँ पे फ्रेंडली में इसको जवाब देता हूँ तो फ्रेंडली पे टैप करता हूँ। अब देखिए hey there, I have decided to take some time for myself and focus on personal growth, I hope you understand. मतलब एकदम प्यार से, एकदम दोस्त की तरह मैं इसको समझा रहा हूँ, मतलब मेरा फोन समझा रहा है कि यहाँ पे भाई इतनी बदतमीजी से बात मत कर, इतने प्यार से जो है तेरे दोस्त को मैं समझा देता हूँ तेरी तरफ से। मुझे गुस्सा था तो मेरे फोन ने मेरा काम कर दिया। अब मुझे प्रोफेशनली रिप्लाई करना है, यही जो रूड मैसेज है ये प्रोफेशनली देखिए कैसे रिप्लाई करता है। तो यहाँ पे टैप करता हूँ और ये कितना फास्ट है देखिए। सैमसंग के फोन में मैंने आपको बताया, फोल्ड सिक्स में बताया, आपको एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा में बताया, उसमें इतना फास्ट नहीं क्योंकि वो सर्वर्स पे जाके करता है। ये सब जो है ऑन डिवाइस हो रहा है, इसलिए यहाँ पे देखिए कितना फास्ट हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए hello, I am writing to you inform you that I am no longer interested in engaging in a conversation with you, please respect my decision and refrain from contacting me further. एकदम प्रोफेशनल, एकदम प्यार से जो है इज्जत से उसने इसको यहाँ से भगा दिया। और ये नहीं पसंद तो रीट्राई कीजिए और इंस्टेंटली जो है यहाँ पे दूसरा भी आ जाएगा। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा कि यहाँ पे सब चीज इंस्टेंट है, आपको वेट नहीं करना पड़ रहा। अब यहाँ पे कंसाइज करते हैं, इसको थोड़ा सा जो है छोटा करते हैं तो देखिए छोटा भी हो गया और ये रिवर्ट कर दिया तो वापस वही आ गया। अब यहाँ पे देखिए समराइज कर सकता हूँ मैं इसको, इसकी समरी निकाल सकता हूँ, की पॉइंट्स, लिस्ट, टेबल, ये भी ऑप्शन है। लेकिन यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट करना सही नहीं होगा तो इसलिए हम चलते हैं नोट्स में। अब नोट्स में आ गए, नोट्स में देखिए ये एक मैंने यहाँ पे नोट ऐसी कॉपी किया है वेबसाइट से, तो इसको मैं इस तरीके से सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे टैप करता हूँ और उसके बाद अगर मैं इसकी जो है समरी निकालना चाहता हूँ तो देखिए अब समरी जो है ये मुझे निकाल के दे देगा यहाँ पे। अब मैं ये समरी किसी को भी सेंड कर सकता हूँ। इतने बड़े पैराग्राफ का इसने इतनी सी समरी निकाल दिया, ठीक है, मुझे पसंद नहीं है ये समरी, मुझे की पॉइंट्स चाहिए तो की पॉइंट्स निकाल दो। देखिए यहाँ पे की पॉइंट्स आ जाएंगे इंस्टेंटली और यहाँ पे की पॉइंट्स बना के इसने मुझे बता दिया। एकदम रियल टाइम में हो रहा है, इसमें ही मजा आ रहा है। इस वजह से शायद मे बी एप्पल ने रेस्ट्रिक्ट किया है यही आईफोन्स के लिए, बाकी आईफोन्स को भी बेचारों को दे देता तो अच्छा होता। अब यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं लिस्ट भी बना सकता हूँ, फिर रिवर्ट कर देता हूँ और टेबल बनाना है तो टेबल बना के दे देगा। देखिए टेबल बनाता है कि नहीं इसका, तो यहाँ पे देखिए इसने टेबल बना दिया, इसमें से जो है निकाल दिया आर्किटेक्चर क्या है और फैब्रिकेशन प्रोसेस का क्या है, और यहाँ पे ये भी पॉसिबल है। तो यहाँ पे इतने सारे अच्छे ऑप्शन है, मुझे बहुत अच्छा लगा, मुझे बहुत मजा आया इसमें। इसको प्रूफ रीड करवा सकता हूँ। तो यहाँ पे भी पंक्चुएशन वगैरह देखिए, क्योंकि मैंने वेबसाइट से ही कॉपी पेस्ट किया तो लोग ने ऑलरेडी प्रूफ रीडिंग कर चुके हैं, तो यहाँ पे कुछ भी नहीं आने वाला। इसी दोस्तों एक नया फोकस मोड भी आया है, यहाँ पे फोकस में चलते हैं, प्लस आइकन पे टैप करते हैं, यहाँ पे देखिए रिड्यूस इंटरप्शंस करके फोकस मोड आया, इस पे टैप कर देता हूँ और यहाँ पे मुझे स्प्लैश स्क्रीन मिलती है, इसमें लिखा है कि ऑन डिवाइस इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करके ये जो इंटरप्शंस है ये रिड्यूस करेगा। फोकस मोड आप जानते ही है कैसे यूज करना, नहीं जानते तो फिर क्या कर रहे हैं आप iPhone यूज करके सीख लीजिए इसको फटाफट। तो यहाँ पे फोकस मोड बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके अंदर ऑन डिवाइस जो इंटेलिजेंस है उसका इस्तेमाल करेगा ताकि आपको डिस्टर्ब ना हो, आपके फ्रेंड्स का शेयर कर सकते हो आप इसको। Custom lock screen, home page, वो सब तो नॉर्मल चीज है। तो यहाँ पे कस्टमाइज करते हैं इसको और यहाँ पे इस तरीके का पेज आपको देखने मिलता है। अब यहाँ पे intelligent breakthrough and silencing करके लिखा है, when reduced interruption is active intelligently allow important notifications to Interrupt you and silence notification determine not to be important, मतलब ये कुछ तय करेगा कौन सा जो है इंपॉर्टेंट है ताकि आप थोड़े से डिस्टर्ब हो जाओ उससे, कौन सा इंपॉर्टेंट नहीं है जो साइलेंट कर देगा। और कोई भी नोटिफिकेशन जो स्पेसिफिकली अलाउड या साइलेंट है वो अलाउड और साइलेंट रहेगा। यहाँ पे आप पीपल ऐड कर सकते हो, ऐप्स ऐड कर सकते हो, और वही जैसे सब फोकस में होता है, बट यहाँ पे ये खुद डिसाइड करेगा। तो ये आप थोड़ा सोच समझ के करना, थोड़ा टाइम लगेगा इसको सीखने के लिए। अब यहाँ पे ये अगर फोकस आप सेट कर देते हो, रिड्यूस इंटरप्शन का फोकस जो है यहाँ से आप लगा देते हो, तो क्या होता है देखिए यहाँ पे मैं रिड्यूस इंटरप्शन का फोकस लगा देता हूँ, तो ये रिड्यूस इंटरप्शन का फोकस तो दूसरे जो मेरे डिवाइसेस है एप्पल डिवाइसेस उस पर भी आना चाहिए। तो चलिए ये वाला डिवाइस पे देखते हैं जो पुराने एक iOS वर्जन पे चल रहा है, iOS 17.6, पुराना मतलब जो 17 की जो चल रही है iOS 17 की सीरीज उसमें। और यहाँ पे देखते हैं कौन सा फोकस सेट है, तो यहाँ पे भी रिड्यूस इंटरप्शन है और मेरे इस वाले फोन में भी रिड्यूस इंटरप्शन है। तो फर्क क्या पड़ा अब इसमें, क्योंकि ये 15 प्लस है इसमें तो ये ऑप्शन आ नहीं रहा है क्योंकि अपडेट अभी आई नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंटेलिजेंट ब्रेक थ्रू या intelligent break through and silencing का जो ऑप्शन है यहाँ पे नहीं है, बाकी सारी चीजें यहाँ पे सेम है। तो यहाँ पे ये डिवाइस वो चीज नहीं कर पाएगा, ये डिवाइस लेकिन मेरा ये वाला जो 15 प्रो मैक्स है वो ये चीज का इस्तेमाल कर सकता है क्योंकि इसमें ऑन डिवाइस एआई है। मेल एप्लीकेशन, एप्पल का मेल एप्लीकेशन बहुत कम ही लोग इस्तेमाल करते हैं, ज्यादा करके जीमेल ही करते हैं, थोड़ा सा वो ज्यादा यूजर फ्रेंडली लगता है मुझे भी। लेकिन यहाँ पे आप मेल एप्लीकेशन में कोई भी मेल आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको नजर आएगा समराइज। समराइज भी एआई का ही एक फीचर है, इस पे टैप करते हैं और ये देखिए इस मेल की समरी जो है बना के इंस्टेंटली, मतलब ये मुझे बहुत अच्छा लगा कि लाइटनिंग फास्ट स्पीड में ये बना के दे रहा है और यहाँ पे बता रहा है कि अमेजॉन का जो ये ईमेल आया है ये क्या बता रहा है एग्जैक्टली। मेल बॉक्स का जो मेन पेज होता है जहाँ पे सारे ईमेल्स होते हैं वहां पे आप टैप करेंगे तो शो प्रायोरिटी करके आपको ऑप्शन देखने मिलेगा। ये भी Apple intelligence का ही फीचर है और यहाँ पे इंटेलिजेंस वाला जो सिंबल है उनका वो भी नजर आ रहा है। तो प्रायोरिटी के हिसाब से ये मेल को ऊपर नीचे दिखाएगा। सेटिंग्स के अंदर अगर आप चले जाते हैं प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में और फिर नीचे चले जाते हैं तो यहाँ पे आपको देखने मिलता है ट्रांसपेरेंसी लॉक्स, जहाँ पे Apple intelligence रिपोर्ट आपको देखने मिलेगी। इसमें आपको फेस आईडी जो है लगाना पड़ेगा या पासकोड लगाना पड़ेगा और ये जो रिपोर्ट है इसको आप एक्सपोर्ट कर सकते हो और इसमें पर्सनल डेटा, मैसेजेस सब चीजें हो सकती है, तो आप चाहे तो कर सकते हैं। किसको एक्सपोर्ट करना है वैसे नहीं करना है तो छोड़ दीजिए। इसके साथ दोस्तों Apple Intelligence अब iPhone के Storage में भी आपको देखने मिलेगा। तो यहाँ पे एक चीज और ऐड हो गई iPhone Storage के अंदर, इसको लोड होने देते हैं, फटाफट नीचे चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए सिस्टम डेटा उतना ही है जितना था हमेशा हमेशा से रहता है, लेकिन iOS के अंदर अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे एक नई चीज ऐड हो गई है, वो है Apple Intelligence. अभी फिलहाल ये तीन जीबी के आसपास है, ये ज्यादा जो जगह है वो भी घेर सकता है क्योंकि इसको सारी चीजें ऑन डिवाइस है, इसको अच्छा खासा स्पेस लगेगा ही काम करने के लिए एफिशिएंटली। iOS 18 beta 1 के ये न्यू फीचर्स मैंने आपको बताए। अब इसके अंदर कुछ Bugs भी है और भी निकल के आएंगे जब इसका रिव्यू वीडियो बनाऊंगा, लेकिन अभी फिलहाल मैं आपको बता देता हूं। जैसे यहाँ पे एक वॉलपेपर का बग है। वॉलपेपर का बग मतलब क्या है, यहाँ पे एप्पल ने वॉलपेपर्स के अंदर से आपका जो 15 प्रो और प्रो मैक्स वाले वॉलपेपर्स है वो यहाँ से गायब कर दिया और वो अभी तक फिलहाल यहाँ पे आए नहीं है। तो ये चीज जो है जो लोगों को वो वॉलपेपर पसंद थे उनके लिए थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग है, अदरवाइज कोई इतनी कोई बड़ी बात नहीं है और छोटी मोटी चीजें तो होती रहती है। इसके अलावा यहाँ पे जो वॉल्यूम का बग है, मेरे पर्टिकुलर iPhone में मैंने दूसरे रिव्यूअर्स का भी देखा, किसी को आ नहीं रहा है तो मेरे पर्टिकुलर iPhone में आ रहा है, ये आवाज आ जाती है फिर अचानक जो है म्यूट होता है, थोड़ा सा इरिटेटिंग है। मैं एक बार देखूंगा पूरा क्लीन इंस्टॉल करके क्या ये जाता है या नहीं जाता है, अदरवाइज ये बग यहाँ पे मेरे फोन में तो है। Release notes की अगर बात करें दोस्तों तो इसमें ज्यादा कुछ एप्पल ने मेंशन नहीं किया है यहाँ पे न्यू फीचर्स के बारे में, और यहाँ पे जो नोट्स है इतना ही दिया है, ज्यादा कुछ इसमें डिटेल है नहीं। तो ज्यादा कुछ यहाँ पे आप जो है Bugs के मामले में अभी इसमें खुलासा एक्सपेक्ट मत कीजिए, Bugs डेफिनेटली इसमें होंगे, प्रॉब्लम्स होंगी, लेकिन ये क्योंकि नया अपडेट है तो आप जो Bugs आएंगे वो अगले आपको अपडेट से देखने मिलेंगे Release notes के अंदर। Battery की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे Battery के साथ साथ मैं थोड़ी सी हीटिंग की बात करना चाहता हूँ कि स्लाइटली जो है वार्मर है टू द टच। iOS 18.0 beta 4 पे जो चल रहा था मेरा फोन उसके मुकाबले थोड़ा ज्यादा गर्म हो रहा है। अब Apple Intelligence यहाँ पे आ गया तो थोड़ा सा गर्मी वाली जो बात है वो यहाँ पे आने वाली है, ये समझ के चलिए। 91 हो गई है Battery हेल्थ, 1% से Battery हेल्थ और गिर गई है, 92 से 91 हो गई है, तो इस बात का भी ध्यान रखना, ये चीज भी हो सकती है आपके फोन के साथ, थोड़ा सा हीटिंग वगैरह की वजह से भी ये चीज होती है और इसका असर जो है Performance में दिखेगा, वो आगे आपको बताता हूँ। अब यहाँ पे Network के अंदर कोई चेंज नहीं आया है क्योंकि modem फर्मवेयर नया नहीं आया है, तो Network अच्छा ही है, कोई दिक्कत इसमें आ नहीं रही है, तो ठीक है, कोई बात नहीं। रही बात Storage की, तो यहाँ पे देखिए मैं iPhone Storage में फिर से लेके चलता हूँ आपको, और Storage के मामले में मैंने आपको बता ही दिया कि यहाँ पे Apple Intelligence भी कुछ जगह जो है घेरेगा, इसके लिए भी तैयार रहना। अगर आपका वन ट्वेंटी एट जीबी वाला कोई iPhone आपने लिया, टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला, तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है इन फ्यूचर, लेकिन अभी तो फिलहाल नहीं। और यहाँ पे बाकी इस अपडेट की वजह से कोई भी आपका जो डेटा लॉस है वो या Storage का जो स्पेस लॉस है वो नहीं होना चाहिए, जैसे मेरे फोन में भी नहीं हुआ था, तीन जीबी से बढ़ गई तो अच्छी बात है। और सिस्टम डेटा भी यहाँ पे जो है कम ही है मेरे फोन में, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। Performance ओवरऑल इज गुड, बस यही है कि हीटिंग इशू थोड़ा सा मुझे लग रहा है इस वाले अपडेट में। और बेंचमार्क्स में यहाँ पे जो है आपको दिखा देता हूँ, बेंचमार्क्स में थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट मुझे लगा जब मैंने इसको निकाला। तो पहले हिस्ट्री देख लेते हैं, यहाँ पे सीपीयू स्कोर की two eight zero two six seven six five था पिछला स्कोर, और आज है टू सेवन फाइव फाइव और सिक्स सेवन जीरो नाइन। तो कहाँ मेरा 15 प्रो मैक्स जो है सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड का स्कोर निकाल रहा था, देख सकते हैं अब यहाँ पे, और कहाँ ये सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड पे आ गया है, और भी कम हो सकता है अगर हीट ज्यादा करे फोन तो। और मैंने फोन को कूल रखकर ही ये जो है टेस्ट किया है, तो ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पे इसके अंदर जो है कुछ गड़बड़ कर रहा हूँ। एनीवेज जीपीयू का स्कोर देखेंगे तो यहाँ पे जीपीयू का स्कोर अच्छा है, तो गेमर्स को आई होप कि कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। बाकी यहाँ पे एप्पल हीट जो है वो कंट्रोल करने की डेफिनेटली कोशिश करेगा इस अपडेट में। अब Upcoming Updates क्या कुछ आपको देखने मिलने वाले दोस्तों, आज ही सुबह मैंने iOS 17.6 का स्टेबल वर्जन का वीडियो बनाया है, वो आपको मिल चुका है। बेटा 1 का वीडियो iOS 18.1 के वो भी आपको अब जो है मिल चुका है। और इसके बाद जो अपडेट आपको देखने मिलेगी वो नेक्स्ट वीक में आपको अगस्त का जो सेकंड वीक होगा, अगस्त का फर्स्ट वीक छोटा ही है, सेकंड वीक में यहाँ पे मंडे और ट्यूसडे वगैरह को आपको शायद पब्लिक बेटा नया वर्जन और iOS 18.0 का जो है बेटा 5 देखने मिल सकता है। और इसका बेटा 2 जो है वो मे बी और एक वीक के बाद जो है एप्पल रिलीज करे। तो काफी सारे अपडेट्स लाइंड अप है, मजा आने वाला है, हमको अच्छा लगता है एक्सप्लोर करने का नए नए फीचर्स, तो आप भी जुड़े रहिए, आपको भी मजा जरूर आएगा। तो यही दिखानी दोस्तों iOS 18 beta 1 की। आपको इसमें सबसे बेस्ट फीचर कौन सा लगा? कॉल रिकॉर्डिंग लगा, स्मार्ट रिप्लाईज लगा, आपको जो राइटिंग टूल्स है वो लगे, क्या लगा, या नया ये सीरी का एनिमेशन लगा, नए सीरी के फीचर्स लगे, मुझे कमेंट करके जरूर बताना। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.